नमस्ते, स्वागत है आपका home gardening and creativity में। आज मैं आपके साथ छोटा सा वीडियो लेके आई हूँ अपने terrace garden में। ये हमारा terrace garden है, ऊपर से इस तरह का एक सेट लगाया है और यहाँ पर मैंने जो भी है सेड लविंग प्लांट इधर की तरफ है मेरे सारे फ्रूट प्लांट। देखिए ये सारे ही मेरे फ्रूट प्लांट हैं। अगर ये आम का पेड़ है जो मैंने चार पाँच साल पहले लगाया था,
लास्ट ईयर इसमें इतनी ज़्यादा फ्रूटिंग हुई, पेड़ में ही आम पक गए थे, काफ़ी आम खाने को मिले हमें। पचास साठ आम मैंने इस छोटे से पेड़ से निकाले थे।
का प्लांट, इधर सारे नींबू के प्लांट हैं और ये बेर का, इधर केला, और जिनमें सारे में पतझड़ आजकल चल रहा है तो इतना अच्छा लुक ये नहीं दे रहे हैं। और देखिए इधर की तरफ तरफ मेरी सब्जियां लगी हुई हैं विंटर की, जिनमें अब सब में फ्लावरिंग हो गई है, बीज निकलने वाला हो रहा है। कुछ ही दिनों में जैसे ये सूख जाते हैं इनका बीज, मैं इन्हें रिमूव कर दूंगी और फिर इसमें समर की वेजिटेबल लगाऊंगी। तो
इधर मेरी सारी ही हैंगिंग बास्केट लगी हुई है। तो ये लेमन ग्रास, इस तरह से पूरी छत का लुक है। हैंगिंग बास्केट के साथ साथ सेड लविंग प्लांट जिन्हें छाया पसंद है उन्हें मैंने इस तरफ को रखा है। और यहाँ पर कुछ DIY planter. ये देखिए ये वेजिटेबल गार्डन, ये मैंने ग्रो बैग में उगाए हैं मूली, और मूली में सब में बीज बन गया है, फली निकल आई है। आप चाहें तो ये फलियों की भी सब्जी बनती है। देखिए इधर भी ग्रो बैग में मैंने हरे पत्ते वाली सब्जियां बोई थी। ये सरसों है जिनमें फ्लावरिंग हो रही है। देखिए मूली के बीज बने हुए हैं, काफ़ी सारे बीज यहाँ पर बने हैं। और ये है सरसों का बीज निकल आया है। नेक्स्ट ईयर बोने के लिए मैं ये बीज निकल सुखा रही हूँ, ठीक से पक जाने के बाद मैं इन्हें निकाल लूँगी। और ये है यूफोरबिया मिली, काफ़ी खूबसूरत प्लांट है, परमानेंट प्लांट है, बहुत फूल देता है पूरे साल। अगर आपको मेहनत में ज़्यादा फूल चाहिए तो इस प्लांट को ज़रूर ग्रो कीजिएगा। तो ये मैंने एक बड़े से ड्रम में डाला है, साथ में चंपा था, चंपा को इसने छुपा दिया है और खुद इतना बड़ा ये प्लांट बन गया है, तो पूरा ड्रम कवर हो गया। जब ये पूरा भरा रहता है, पत्ते भी आए रहते हैं। अभी तो इसमें पत्ते नहीं हैं, और जब ये पत्ते भी होते हैं तो पूरा एक फ्लावर पॉट नज़र आता है। ये प्लांट काफ़ी खूबसूरत फूल होते हैं, प्लास्टिक की तरह नज़र आते हैं इसके फूल। येलो कलर में भी आता है, लाइट पीच कलर में भी ये प्लांट आता है। और इसका छोटा साइज का फूल भी एक है, वो प्लांट भी मेरे पास है। अभी छत में यही प्लांट रखा है और कटिंग से ये इजीली लग जाता है।
और ये देखिए यहाँ पर जो येलो फ्लावर दिखाई दे रहा है, ये प्लांट मुझे काफ़ी पसंद है। इसके फूल देखिए काफ़ी खूबसूरत होते हैं, पर मुझे इसका नेम नहीं पता। अगर किसी फ्रेंड को पता होगा प्लीज़ कमेंट कीजिएगा किस चीज़ का ये फूल है। इसकी हाइट कम, इसकी हाइट लगभग हो गई है टेन फीट। तो काफ़ी बड़े पॉट में मैंने ये ग्रो किया है। फोर्टीन इंच का ये पॉट होगा जिसमें मैंने ये ग्रो किया है और चार पाँच साल हो गए इस प्लांट को, लगातार फ्लावरिंग करता है। इसी सीजन में इसमें फूल आते हैं और काफ़ी खूबसूरत छोटे-छोटे फूल हैं ये जैस्मिन की तरह। अब दिखाती हूँ आपको मूली और सरसों में जो फूल आए हैं, कितना खूबसूरत यहाँ पे लग रहा है। ऐसा लग रहा है बस हमारी छत में भी बसंत आया है। तो देखिए मूली में फली बनने लग गई है। इस फली की भी हम सब्जी बना सकते हैं। और ये फूल देखिए अलग-अलग कलर के, ये मूली की वैरायटी बता रहे हैं। एक पर्पल कलर का फूल है, एक वाइट कलर का फूल है और सरसों का येलो कलर का फूल है। देखिए ये है सरसों। इधर की तरफ है मेरे सारे DIY planter और ये वेस्ट पेंट के डब्बे हैं जिन जिनमें मैंने ये प्लांट लगाए हैं और कुछ बास्केट हैं मार्केट से ख़रीदी हुई भी। और इस तरह का ये कॉर्नर लगता है, काफ़ी सुंदर यहाँ पे लगता है मॉर्निंग के टाइम जब धूप रहती है। मॉर्निंग में ही धूप पड़ती है इस जगह पे, पूरे दिन की छाया रहती है। और जब उगता हुआ सूरज आता है एक दो घंटे की धूप यहाँ पे पड़ती है। अभी वीडियो भी मॉर्निंग में ही बन रहा है, इसीलिए यहाँ पे धूप नज़र आ रही है।
और इधर मेरे सारे बोनसाई ही हैं, विंटर में इधर रखे हैं। अब जैसे समर से विंटर में कोहरे से बचाने के लिए इधर रखा था, अब जैसे समर आ रही है तो मैं इन्हें धूप की तरफ रखूँगी। ये मेरे अडीनियम थे। और यहाँ पे देखिए ये वॉन्डरिंग जू, ये पेंट की बकेट में लगाई है मैंने अलग अलग कलर की। देखिए रेड वाला है और ये वेरी वेरीगेटेड वॉन्डरिंग जू है, काफ़ी सुंदर कलर। और पेंट के डब्बे देखिए बिल्कुल भी नज़र नहीं आ रहे हैं दूर से देखने पे। अगर मैं अब थोड़ा हटा के दिखाऊंगी ये नज़र आ जाएंगी पेंट के डब्बे। काफ़ी अच्छा यूज है पेंट के डब्बों का, इस तरह से आप हैंग कर सकते हैं। देखिए मैं दिखाती हूँ थोड़ा, ये है मैंने पेंट के डब्बे भी पेंट कर रखे हैं। ये मेटल के हैं ये डब्बे जो मैंने हैंग कर रखे हैं। प्लास्टिक वाले जो होते हैं इतने वेट से टूट जाते हैं, प्लास्टिक का जिनमें हैंडल होता है ऊपर से, मेटल के हैंडल हैं इनमें, तो इसी वजह से ये इतना लोड ले पा रहे हैं। पॉट भी काफ़ी बड़े हैं और प्लांट भी काफ़ी बड़े इसमें हो गए हैं। इनमें दो या तीन साल हो गए हैं इस तरह से लगाए हुए, तो कभी मैं इन्हें चेंज नहीं करती हूँ, कोई खाद नहीं डालती हूँ, पानी डालती हूँ बस। देखिए ये वॉन्डरिंग जू बस बहुत अच्छे से चल जाती है हमारी। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Bye bye.